हैंगिंग बास्केट में लगने वाले ऐसे बहुत सारे पौधे होते हैं जो बहुत ही कम जगह लेने के साथ साथ तीन से पाँच इंच के पॉट में लगकर कम धूप, कम देखभाल और कम पानी में और बिना फर्टिलाइज़र के कई सालों तक एक ही बास्केट में हमारे पौधे काफ़ी हेल्दी रहते हैं। तो hello friends, once again welcome back to my channel. आज इस वीडियो में आपके साथ मैं ऐसे ही पौधों के नाम शेयर करूँगी और इसके साथ इनकी थोड़ी थोड़ी सी केयर भी शेयर करूँगी। तो सबसे पहला जो पौधा है फ्रेंड्स, ये तीन साल से मैंने इस सेकुलेंट्स को पाँच इंच के हैंगिंग बास्केट में लगा रखा है। काफ़ी हेल्दी मेरा ये पौधा आप देख सकते हैं, पाँच इंच के पॉट में चल रहा है। ये जो पौधे होते हैं फ्रेंड्स सेकुलेंट्स, इनको बहुत ही कम धूप, कम पानी और बिना फर्टिलाइज़र के कई सालों तक ये पौधे बड़े हेल्दी रहते हैं। लेकिन अगर आपके पास सेकुलेंट्स ख़राब हो जाते हैं फ्रेंड्स, तो आपको हार्डी सेकुलेंट्स को लगाना चाहिए। हार्डी सेकुलेंट्स में फ्रेंड्स ये अचिवेरिया की जो वैरायटी है ये काफ़ी हार्डी होता है, जो बहुत ही आराम से हर सीजन में हमारे गार्डन में काफ़ी हेल्दी रहते हैं। तो इसके ऊपर मैंने वीडियो आपके साथ शेयर कर रखा है कि कौन से हार्डी सेकुलेंट्स होते हैं जिनके पास सेकुलेंट्स ख़राब हो जाते हैं, तो आप हार्डी सेकुलेंट को अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। अगला जो हमारा पौधा है ये वेवी टीयर्स की एक वैरायटी है। ये भी पाँच इंच के हैंगिंग बास्केट में मैंने लास्ट ईयर इसे कटिंग से ग्रो किया था और देख सकते हैं आप फ्रेंड्स इसकी कितनी अच्छी ग्रोथ है। नीचे की तरफ ये लटकते हुए पौधे कितने खूबसूरत लगते हैं। ये जो पौधा है फ्रेंड्स इसका हर एक लीव से खिलता हुआ फूल लगता है, काफ़ी सुंदर लगता है और ग्रीनरी इसकी काफ़ी सुंदर है। ये जो पौधा है फ्रेंड्स ज़्यादा इसे धूप की ज़रूरत नहीं होती है, ना ज़्यादा पानी की, हल्की सी रोशनी मिल जाए फ्रेंड्स तो ये पौधे ऐसे ही खिलते रहते हैं और बढ़ते ही रहते हैं। कटिंग से ये पौधा बहुत जल्दी लग जाते हैं फ्रेंड्स। अगर आपके पास बहुत ही कम जगह है या विंडो काफ़ी बड़ा है और बालकनी में हैंगिंग करने के लिए आपके पास जगह है तो आप इन पौधों को अपने गार्डन में ऐड कीजिए। बहुत कम स्पेस में फ्रेंड्स है आप इस पौधे को लगा सकते हैं। ये पोथोस की एक वैरायटी है जिसे मनी प्लांट भी कहते हैं। काफ़ी सुंदर सुंदर इनके आजकल कलर मिल जाते हैं और जितने भी हैंगिंग बास्केट में दिखा रही हूँ फ्रेंड्स है ये सारे पाँच इंच के हैंगिंग बास्केट में इन पौधों को मैंने लगा रखा है। और ये सारे जो पौधे हैं फ्रेंड्स है ये जो पौधों से मेरा ये दो या ढाई साल हो गया और काफ़ी हेल्दी आप देख सकते हैं पौधे की सारी लीव्स कितनी शाइनिंग है, ब्रांचेस कितने हेल्दी है छोटे से पॉट में ही। ये पौधा है ट्रंगल हार्ट। पहले मैं इस पौधे की लेंथ दिखा देती हूँ, देखिए कहाँ तक नीचे की तरफ ये लटक रहा है।
और ये जो पौधा लगा हुआ है ओनली पाँच इंच के एक प्लास्टिक के गमले में फ्रेंड्स है। और पाँच इंच के पॉट में फ्रेंड्स है, ये डेढ़ साल से है और इसकी लेंथ आप देखिए। और ये देखिए, ये है फ्रेंड्स सात इंच का प्लास्टिक का पॉट मेरा और ये पाँच इंच का है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास बहुत कम जगह है फ्रेंड्स है तो आप इन सुंदर सुंदर पौधों को इन छोटी छोटी पॉट में आराम से लगा सकते हैं, जिनकी लेंथ आप चेक कर सकते हैं कहाँ तक पहुँच रही है। और बिना फर्टिलाइज़र की फ्रेंड्स मैं ज़्यादा इनमें फर्टिलाइज़र का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करती हूँ और गुड़ाई तो हम कर ही नहीं सकते, देख सकते हैं आप। बस इनके लिए जो हमारी पॉटिंग सॉइल होनी चाहिए वो बहुत ही भुरभुरी होनी चाहिए, उससे हमारी प्लांट की ग्रोथ इतनी अच्छी होती है। ये जो पौधा है इसे पीलिया एक्सप्रेसो कहते हैं, काफ़ी सुंदर दिखने वाला एक पौधा होता है। और ये देखिए मैंने घर में ही तैयार किया है इस हैंगिंग बास्केट को और इसमें लगे हुए फ्रेंड्स है ये चार से पाँच साल हो गए। हर साल मैं इनकी प्रूनिंग कर देती हूँ फैप में और इस टाइम इनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं फ्रेंड्स है कि हम हैंगिंग बास्केट परचेस करके लाए तभी हैंगिंग वाले पौधे को लगा सकते हैं। ऐसे बहुत सारे पौधे होते हैं जिनको हम आराम से छोटे से पॉट में या घर में तैयार प्लास्टिक के पॉट में इन पौधों को लगा सकते हैं। ऐसे ही ये देखिए स्पाइडर प्लांट और तीन साल से इस पौधे को मैंने इसी हैंगिंग बास्केट में लगा रखा है। पाँच इंच का ज़्यादातर मेरे पास हैंगिंग बास्केट के पॉट है और पाँच पाँच इंच के हैंगिंग पॉट में मैंने इन सारे पौधों को लगा रखा है। स्पाइडर प्लांट के ऐसे रनर्स निकलते हैं और इन छोटे छोटे बेबी प्लांट को अगर हम कहीं और लगा दें तो एक नया पौधा हमें बहुत जल्दी साल में किसी भी टाइम मिल जाता है। काफ़ी हार्डी ये प्लांट होता है। इसी के साथ ये जो पौधा है, इसे स्वीट पटाटो वाइन का पर्पल, डार्क पर्पल कलर है। काफ़ी सुंदर लगता है ये पौधा और ये भी छोटे से हैंगिंग बास्केट में हम इस पौधे को भी लगा सकते हैं। इस पौधे के लिए हमें थोड़ी सी मॉर्निंग की सनलाइट चाहिए होता है, इनका कलर ऐसा डार्क होने के लिए। और अगर हम एकदम अंधेरी जगह पे रखते हैं इस पौधे को तो इसका कलर ग्रीन हो जाता है। चलिए मैं आपको मेरी हैंगिंग बास्केट में सबसे लंबाई वाले पौधे से मिलाती हूँ, जिसकी हाइट ये देखिए आप चेक कर सकते हैं। पाँच इंच की प्लास्टिक के हैंगिंग बास्केट में मैंने इसे कटिंग के थ्रू ग्रो किया है। और ये देखिए, ये कम से कम चार से पाँच फीट तक ये नीचे लटक रहा है फ्रेंड्स, और कितनी हेल्दी है। ये टर्टल वाइन है फ्रेंड्स, काफ़ी हार्डी, मजबूत और टिकाऊ प्लांट होता है, जिसे हम इंडोर आउटडोर दोनों साइड लगा सकते हैं। इस पौधे में अगर हम एक हफ्ते तक पानी भी नहीं दे रहे तो भी काफ़ी हेल्दी ये पौधा चलता है।
और यहाँ पर देखिए एक पौधा मेरा पाँच इंच के हैंगिंग बास्केट में लगा हुआ है, जिसे बेबी सनरोज़ कहते हैं। इस पौधे में फ्लावर खिलते हैं फ्रेंड्स है ऐसे कुछ छोटे छोटे से कलर के और इनके दो से तीन कलर हमें मिल जाता है। काफ़ी हार्डी ये सेकुलेंट से होता है फ्रेंड्स इसके लिए हमें ज़्यादा बड़े पॉट की भी ज़रूरत नहीं होती है। इस पौधे को इस टाइम हम कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, बहुत जल्दी इनकी कटिंग ग्रो हो जाती है। लेकिन कटिंग जब आप करेंगे फ्रेंड्स तो उसमें पानी बिल्कुल भी मत दीजिएगा, बारिश की पानी से इनकी कटिंग्स ख़राब हो जाती है। ये देखिए कटिंग से ही मैंने इसी के पास में एक बास्केट को तैयार किया है और बहुत सारे इनके न्यू ब्रांचेस ग्रो हो गए इसके आसपास से। सबसे पहले आप इस पौधे को एक बार देख लीजिए कि ये नीचे कहाँ तक लटक रहा है और एकदम फुटबॉल की तरह बन गया है ये पौधा। इसे पिंक टोटर वाइन कहते हैं। काफ़ी सुंदर एक हेल्दी और एक मजबूत प्लांट होता है जिसे हम इंडोर आउटडोर दोनों साइड लगा सकते हैं। इस प्लांट को देखकर बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि ये एक पाँच इंच के प्लास्टिक के पॉट में लगा होगा, क्योंकि ये कहीं से भी नज़र नहीं आ रहा है। इतना हेल्दी ये पौधा होता है। छोटे से हैंगिंग बास्केट में लगने वाला ये जो बहुत ही सुंदर सा एक पौधा है, इसका कलर काफ़ी सुंदर लगता है। इसे वॉन्डरिंग ज्यू कहते हैं। ये भी देखिए पाँच इंच के प्लास्टिक के पॉट में मैंने लगा रखा है और कटिंग के थ्रू फ्रेंड्स है अभी ये फिफ्टीन या ट्वेंटी डेज़ हो रहे हैं और कितना हेल्दी मेरा ये पौधा है। काफ़ी सुंदर दिखने वाला ये पौधा होता है फ्रेंड्स। इसे इंडोर आउटडोर हम दोनों साइड लगा सकते हैं। पानी में भी इस पौधे को हम ग्रो कर सकते हैं। काफ़ी हेल्दी ये पौधे रहते हैं, ज़्यादा देखभाल बिल्कुल भी नहीं लेता है। एक छोटे से हैंगिंग बास्केट में आप बहुत सारे कलर चाहते हैं तो आप नैंथरा को ऐड कर सकते हैं। नैंथरा काफ़ी हार्डी प्लांट होता है जो बिना पानी के भी दो से तीन दिन बहुत आराम से खिले खिले से रहते हैं। सबसे पहले आप इस प्लांट की कलर को चेक कर सकते हैं। एक ही पौधे में कितने सारे कलर आपको नज़र आ रहे होंगे। छोटी छोटी सी इनकी लीव्स होते हैं, काफ़ी सुंदर से कलर लगते हैं। बहुत ही कम देखभाल में हमारे गार्डन में काफ़ी खिले खिले से रहते हैं। तो ऐसे मजबूत प्लांट और टिकाऊ प्लांट को कम देखभाल वाले प्लांट को अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करते रहना चाहिए। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जगह कम होने की वजह से एक ही हैंग में मैंने तीन हैंगिंग बास्केट को हैंग कर रखा है। और ये साढ़े तीन या चार इंच का एक प्लास्टिक का हैंगिंग बास्केट है जिसे घर में मैंने खुद ही तैयार किया है। और इसमें मैंने ये स्ट्रिंग ऑफ बनाना को कटिंग से ग्रो किया है। और इसकी ग्रोथ आप देखिए फ्रेंड्स, कितना हेल्दी मेरा ये पौधा है। और इसका मदर जो प्लांट है वो सात इंच के प्लास्टिक के पॉट में मैंने ये पाँच साल से इसी पौधे को इसमें लगा रखा है। और इसकी मैं लंबाई आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए कहाँ तक पहुँच रही है फ्रेंड्स, ये देखिए नीचे तक, कम से कम तीन फीट की इसकी लंबाई होगी और कितना हेल्दी मेरा ये पौधा है। और एक इसी पौधे की कटिंग करके मैंने फ्रेंड्स अपने गार्डन में ढेरों सारे इसी पौधे को तैयार किया है। काफ़ी हार्डी ये पौधा होता है फ्रेंड्स, इन पौधों को ज़्यादा अपने जगह चेंज करना पसंद नहीं होता है, तो सेकुलेंट्स में इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। ये एस्परागस है फ्रेंड्स और ये देखिए प्लास्टिक की बोतल को काट के मैंने हैंगिंग बास्केट तैयार किया है और इसमें आ, मैंने एस्परागस को लगा रखा है और कितना हेल्दी ये पौधा चल रहा है। इसी की तरह ये भी एक प्लास्टिक की बोतल को काट के मैंने हैंगिंग बास्केट तैयार किया है और इसमें मैंने string of banana triangle heart भी है, इसमें दो प्लांट को एक ही साथ मैंने ऐड किया है। काफ़ी अच्छा लगता है मुझे फ्रेंड्स दो प्लांट को एक ही साथ ऐड करना। और ये भी एक छोटा सा हैंगिंग बास्केट जिसमें मैंने ट्रंगल हार्ट, पिंक सिंगोनियम और इसमें मैंने पोथोस की एक छोटी सी कटिंग भी लगाया है। और ये देखिए मैं दीवार पे इसे हैंग करती हूँ। तो ये थे कुछ प्लांट फ्रेंड्स जो तीन से पाँच इंच के हैंगिंग बास्केट में लगकर हमारे गार्डन को सुंदर बनाते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चैनल में पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फ्रेंड्स। जय हिंद, जय भारत।